लोक सेवा आयोग के द्वारा अक्सर आयोजित की जाने वाली समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी RO ARO जो परीक्षा है, काफ़ी चर्चा का विषय रहती है और काफ़ी रुचि का विषय भी रहती है। काफ़ी ऐसे छात्र हैं, खासकर हिंदी बेल्ट के, जो सचिवालय और आयोग जैसी संस्थाओं में अपना भविष्य सुरक्षित देखते हैं, क्योंकि यहाँ एक अलग एनवायरनमेंट में काफ़ी बहुत कम प्रेशर में, या ये बताएँ कि प्रेशर न के बराबर होता है, केवल काम का ही जो है वो है, अन्य कोई प्रेशर रहता नहीं है, इसलिए भी काम करना काफ़ी लोग यहाँ पर सहज समझते हैं। तो इन दोनों या इसके अलावा राजस्व विभाग रहता है, कुछ और विभागों में भी ये सचिवालय सॉरी आरओ के पद आते हैं। काफ़ी समय से ये चर्चा चल रही थी 2021 के बाद जो अगला एग्ज़ाम होगा समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का, कब तक हो सकता है और ये लगभग कितने पदों पर वैकेंसी आ सकती है। तो इसी का उत्तर और भी बहुत सारी चर्चा इस परीक्षा के बारे में इस वीडियो में हम करेंगे। तो सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी की बात करें तो अभी आयोग में जो अधियाचन है वो है लगभग 30, दोनों मिला करके RO ARO, और पूरी अभी अधियाचनों की संख्या ही 30 है। इसलिए निकट भविष्य में अर्थात इस वर्ष वैकेंसी आए ये संभव नहीं है। संभव क्यों नहीं है? भले ही आप देख रहे होंगे कैलेंडर में बहुत सारे डेट्स को रिजर्व रखा गया है, तो उनमें बीईओ खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा तो तय है कि होनी है। इसके अलावा एलटी ग्रेड भी लाइन में लगा हुआ है, उसके बाद कहीं जाकर आरओ का नंबर आएगा। तो एलटी ग्रेड, बीईओ इनकी डेट कभी भी घोषित हो सकती है। एपीओ की डेट अभी 21 अगस्त आपको पता है कर दी गई है, इसको आगे बढ़ाया जाएगा कुछ कारणों से, तो वो भी डेट सुरक्षित नहीं। अगस्त के बाद कई परीक्षाएँ हैं, आपका सितंबर में मुख्य परीक्षा यूपीपीसीएस की है। तो इस वर्ष न तो अधियाचन आ जाए, पहली बात तो अधियाचन नहीं है अभी, तो इतने अधियाचन में तो आपका वैकेंसी नहीं निकालेंगे, नोटिफिकेशन नहीं निकालेंगे आरओ का। अगर मान लीजिए समय से आ जाती है, जैसा कि क्रिएट हो गई हैं, ये लोग सही कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग प्रमोशन का जो मामला अटका हुआ था वो सॉल्व हो गया, तो कई पद खाली हुए हैं, लगभग 300 से 350 वैकेंसी RO ARO की वो अगली बार आपको आ सकती है।
जिसमें आरओ की भी लगभग डेढ़ सौ के आसपास रहेंगी। ऐसा नहीं कि तीन सौ का प्रमोशन हुआ तो सारी वैकेंसी जो है डायरेक्ट अधियाचन बनकर आए, नहीं, धीरे धीरे आएगा। और उसमें भी प्रमोटिव भी होते हैं, कुछ लोग प्रमोशन करके उस पद को भरेंगे, ए आर ओ से आर ओ बनेंगे, और काफ़ी पद लगभग डेढ़ सौ के आसपास वो खाली, वो उसका अधियाचन आएगा और ये तीस पहले से ही है। तो ये मान के चलिए कि अगले वर्ष जो अनुमानतः बताया गया है, अगले वर्ष ये वैकेंसी मार्च के आसपास आ सकती है। अर्थात अगले कैलेंडर में, जो अगला कैलेंडर आएगा उसमें आरओ के परीक्षा के बारे में, आरओ के मेंस कब होंगे, इन सब के बारे में रहेगा। अभी इस वर्ष वैकेंसी आनी भी संभव नहीं दिख रही है। ये जो इस संबंध से जुड़े लोग हैं, आप लोग तमाम सचिवालय आरओ या फिर तो आजकल लोग बहुत सारे यूट्यूब चैनल भी बना लिए हैं समीक्षा अधिकारियों ने, वो बताते रहते हैं, अच्छी बात है। लेकिन जो ग्राउंड की बात है, जो ज़मीनी हकीकत है, वो यही है कि अभी वैकेंसी नहीं आ रही है। वो किस कारण बता रहे हैं वो मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं अभी आयोग में। आरओ की वैकेंसी, नई वैकेंसी को लेकर कुछ भी नहीं है। आरओ 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके रिज़ल्ट के बारे में भी अभी कोई जल्दबाजी नहीं है। जो लोग टाइप का इंतज़ार कर रहे हैं, अभी मुख्य ये 2021 मुख्य परीक्षा पीसीएस का रिज़ल्ट जुलाई में आएगा, मिड जुलाई तक आ सकता है। दूसरे सप्ताह में ज़्यादा संभावनाएँ हैं। पहले सप्ताह में को प्रयास रहेगा कि रिज़ल्ट दे दें, लेकिन दूसरे सप्ताह तक ये जा सकता है। उसके बाद फिर आरओ का नंबर आएगा, आरओ में फिर कॉपियाँ चेक होंगी, स्क्रूटनी वगैरह होगी। उसके बाद कहीं जाकर आपका टाइपिंग का नंबर, अर्थात आप ये मान के चलिए कि अगस्त या अगस्त के बाद ही आपका जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए आपको बुलाया जाएगा। तो जो लोग टाइप कर रहे हैं वो अपना जो है तेज कर दें, अभी समय है, सीख सकते हैं इतने में। एआरओ में काफ़ी राहत भी मिल गई है अब अगले बार से। अब इस बार तो अभी पता नहीं क्या निर्देश है, लेकिन 2022 से तो ये कंफर्म हो गया है कि बीएससी बीटेक एक वर्ष के लिए भी जो कंप्यूटर साइंस का जिसने ग्रेजुएशन में कोर्स कर एक साल पढ़ चुका पढ़ लिया है कंप्यूटर, ठीक है, और एमसीए किया है, बीसीए किया है, पीजीडीसी, अब सबको मान्य कर दिया गया है। तो एक अच्छी खबर है आप लोगों के लिए। तो एआरओ का जो जहाँ पर रुक रहा था मामला, तैयारी के बाद आपका जो डर था वो अब समाप्त हो जाएगा अगली बार से।
तो इसलिए मार्च तक आप मान के चलिए अगला नोटिफिकेशन आएगा मार्च 2023 तक। और जून के बाद था, जून में तो आपकी परीक्षा है पीसीएस की। जून के बाद जुलाई या अगस्त में आप आरओ का एग्ज़ाम देंगे 2022 वाला, अर्थात 2023 वाला जो आप एग्ज़ाम देंगे वो तो जून जुलाई या अगस्त में देंगे। जून में 2023 यूपी पीसीएस की परीक्षा रहेगी। तो एक बेनिफिट आपका ये ज़रूर समझ में आ रहा है, भले तैयारी लंबी है लेकिन एक बेनिफिट ये समझ में आ रहा है कि यूपी पीसीएस 2023 की जो परीक्षा होगी उसकी तैयारी साथ साथ आप आरओ, चूँकि आरओ में आपको केवल हिंदी वाका बोली अलग से पढ़नी है, बाकी सब वही है। जीएस का पेपर लगभग वही स्टैंडर्ड रहता है, बल्कि कभी-कभी आरओ का पेपर और ज़्यादा अच्छा बन जाता है और स्टैंडर्ड बन जाता है यूपी पीसीएस की तुलना में। तो दोनों की तैयारी साथ साथ आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यूपी पीसीएस 2023 के लिए प्रीलिम्स के लिए जो कोर्स हम शुरू करने जा रहे हैं उसमें आप आरओ का भी इंक्लूड रहेगा। आरओ के लिए अलग से आपको प्रीलिम्स के लिए जुड़ने की आवश्यकता नहीं होगी अगर यूपी पीसीएस में जुड़ते हैं। वो हिंदी का पूरा आपको कोर्स उपलब्ध कर दी, करवा दिया जाएगा उसी में। तो ये हमारी तरफ से आपको सुविधा रहेगी। ज़्यादा जानकारी के लिए और हमारे टेलीग्राम कोर्स से जुड़ने के लिए इस व्हाट्सअप नंबर पे संपर्क करके जुड़ सकते हैं, nine four five three double seven five zero three nine. अगली अन्य कुछ वीडियोस में आर ओ आर ओ के विषय में, जॉब प्रोफाइल के विषय में कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो आपको तमाम स्थानों से नहीं मिल पा रही होंगी हम देंगे, जिससे आपको निर्णय लेने में बहुत सरलता होगी कि हम ये जॉब करें या ना करें, या कोई अगर आपके पास पहले से जॉब है तो उसको, उसको ही बरकरार रखें या फिर इसको ज्वाइन करें। इसके अलावा पीसीएस की भी जो महत्वपूर्ण वैकेंसीज़ हैं, जो पद हैं, उनके बारे में भी चर्चा होगी। यूपी पीसीएस 2023 के प्रीलिम्स के प्रोग्राम के बारे में, अगर अभी से आप बार-बार प्रीलिम्स आपका रुक रहा है कुछ अंकों से, सिक्योर करना चाहते हैं तो ज़रूर आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। अभी से अगर लग जाएंगे तो बहुत ईजिली जो हमारा कोर्स है वो डाइजेस्ट हो जाएगा आपको। प्रीलिम्स तो बहुत आसानी से निकल जाएगा, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, लेकिन मेंस में भी आपके वो ये जो कोर्स है प्रीलिम्स का बहुत काम करेगा। ठीक है, तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।